साथियों, आज ये m1-r5 यानी कि IT tools and network basics की चौथी क्लास है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने मेमोरी के बारे में समझा था कि मेमोरी क्या होती है, मेमोरी के कौन-कौन से टाइप्स हैं और उनकी क्या वर्किंग है, वो कैसे डिफरेंट हैं अदर मेमोरी डिवाइस, डिवाइस से। और आज की सीरीज़ में हम लोग hardware और software के बारे में चर्चा करने वाले हैं और यहाँ से आपके एग्ज़ाम में एमसीक्यूज़ से भी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो जो भी एमसीक्यूज़ आपके एग्ज़ाम में बन सकते हैं उसके बारे में भी आपसे चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर लिखा गया है जो Computer Hardware है ये कंप्यूटर का फिजिकल कंपोनेंट है जो कि कंप्यूटर सिस्टम को कार्य करने में बहुत ही हेल्प करता है। बिना hardware के आप कंप्यूटर की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं और ना ही उसमें software को एम्बेड किया जा सकता है, इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। मैं आपको बताता हूं एक डायग्राम के थ्रू, तो जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी और बेहतर तरीके से। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि जो कंप्यूटर है वो hardware और software से मिलकर बना है। Hardware को हम लोग H slash W से भी डिनोट करते हैं, वहीं जो software है इसे हम लोग S slash W से डिनोट करते हैं। अगर हम बात करें hardware के बारे में, कंप्यूटर के hardware के बारे में, तो इसे आप मेनली चार टाइप से डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले तो जो इनपुट डिवाइस होती है, दूसरा आप डिवाइड कर सकते हो आउटपुट डिवाइस, और तीसरा कर सकते हो स्टोरेज डिवाइस, क्योंकि ये सभी के सभी हार्डवेयर्स होते हैं जिन्हें आप छू सकते हो, उठा सकते हो और देख सकते हो। चौथे नंबर पे आप कर सकते हो प्रोसेसिंग डिवाइस को, तो ये अपना हो गया प्रोसेसिंग डिवाइस या प्रोसेसिंग यूनिट। तो जो hardware होता है कंप्यूटर का वो एक फिजिकल कंपोनेंट या फिर फिजिकल पार्ट होता है जिसे आप टच कर सकते हो, उसे देख सकते हो और उसे उठा सकते हो। वहीं बात करें सॉफ्टवेयर्स के बारे में, तो जो सॉफ्टवेयर्स है वो सेट ऑफ प्रोग्राम्स होता है। क्या होता है? सेट ऑफ प्रोग्राम्स होता है। और जो प्रोग्राम्स होते हैं, जो प्रोग्राम्स होते हैं वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं। क्या होते हैं? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो प्रोग्राम्स है, जो प्रोग्राम होते हैं वो इंस्ट्रक्शंस के सेट से मिलकर बनते हैं, और जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो सेट ऑफ प्रोग्राम्स, या आप बोल सकते हो group of programs, instructions, documentation, इनकी हेल्प से इनको ग्रुप करके बनाया जाता है, वो होता है software. बेसिकली जो कंप्यूटर का hardware है उसको ऑपरेट करने के लिए कि किस hardware को कौन सा काम करना है, इसको डिक्लेयर करने के लिए, इसको डिसाइड करने के लिए, इसको ऑर्डर करने के लिए यूज़ किया जाता है software का। Software को आप टच नहीं कर सकते हो, जो उसकी वर्किंग है उसको आप सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हो। तो जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो कंप्यूटर कंपोनेंट्स को ये बताते हैं कि आपको कौन सा टास्क करना है, कौन सा टास्क परफॉर्म करना है, कौन सा एक्शन करना है। बात करें सॉफ्टवेयर्स के बारे में तो जो सॉफ्टवेयर्स हैं मेनली दो टाइप से होते हैं, दो टाइप से। एक होता है सिस्टम software और एक होता है एप्लीकेशन software. सिस्टम software के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयर्स आते हैं, लाइक जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि विंडोज़ हो गया, मैक ओएस हो गया, एंड्रॉयड हो गया, ये क्या हैं? ये ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम software होते हैं। उसी प्रकार से जो ट्रांसलेटर होते हैं, क्या जो होते हैं ट्रांसलेटर, जैसे कि आपने सुना होगा कंपाइलर के बारे में, आपने सुना होगा इंटरप्रेटर के बारे में, आपने सुना होगा असेंबलर के बारे में, असेंबलर के बारे में। तो जो ट्रांसलेटर हैं वो भी सिस्टम software ही होते हैं। उसी प्रकार से जो भी डिवाइस ड्राइवर होते हैं, क्या जो भी ड्राइवर्स होते हैं वो भी सिस्टम software में ही आते हैं। इसके अलावा जो भी यूटिलिटी software हैं, यूटिलिटी software, यूटिलिटी software उनको भी सिस्टम software के अंतर्गत ही रखा गया है। अब जो ये सिस्टम software हैं इसके बारे में चर्चा करने से पहले हम क्या कर लेते हैं, सबसे पहले जो hardware के कंपोनेंट्स हैं उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं hardware कंपोनेंट्स के बारे में। तो सबसे पहला टर्म आता है इनपुट डिवाइस।
इनपुट डिवाइस में सबसे पहले तो जो मेन कंपोनेंट है, जो मेन डिवाइस है, वो है कीबोर्ड, क्योंकि बिना कीबोर्ड के आप कंप्यूटर को ऑपरेट नहीं कर सकते हो। इसके बाद अगला आता है माउस। नेक्स्ट आपने देखा होगा माइक के बारे में, स्कैनर, स्कैनर हो गया, बार कोड रीडर हो गया यानी कि बीसीआर, और इसके अलावा माइक हो गया, स्कैनर हो गया, बीसीआर हो गया। और बात करें हम लोग कैमरा के बारे में, तो जो कैमरा है ये भी इनपुट डिवाइस है। जॉयस्टिक ये भी इनपुट डिवाइस है, जॉयस्टिक। इसके अलावा बात करें हम लोग आ, तो जो होता है touch pad, T O U C H, touch pad. Touch pad भी क्या है, इनपुट डिवाइस है। तो जो ये मेजर डिवाइसेस हैं जो कि Computer Hardware हैं, उसके बारे में बता दिया है। अगला टर्म आता है आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस, तो आउटपुट डिवाइस में आप लोगों को जो सबसे मेन है वो है मॉनिटर। अगला आता है स्पीकर, देन आएगा आप लोगों का प्रिंटर, प्लॉटर। तो ये क्या है, ये आउटपुट डिवाइस हैं। और इसमें भी डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि जो ये मॉनिटर और स्पीकर है, इनसे आपको मिलता है सॉफ्ट कॉपी में रिजल्ट। वहीं जो प्रिंटर और प्लॉटर है इससे मिलता है आपको हार्ड कॉपी में रिजल्ट। अब ये सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी में क्या डिफरेंस है इसको जान लेते हैं। जो सॉफ्ट कॉपी होता है, जो सॉफ्ट टाइप का रिजल्ट होता है, उसे आप हाथों से छू नहीं सकते हो और ये टेम्परेरी होता है। वहीं जो हार्ड कॉपी के रिजल्ट होते हैं उसका जो रिजल्ट होता है वो परमानेंट होता है और उसे आप हाथों से छू सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपका रिजल्ट आया तो इस केस में आपका जो रिजल्ट है वो आपके मॉनिटर पे या मोबाइल स्क्रीन पे दिखाता है, जिसे आप लोग सिर्फ और सिर्फ देख सकते हो, जो कि फिक्स टाइम के लिए होता है। जैसे ही आप उस विंडो को या उस PDF को या उस डॉक्यूमेंट को क्लोज कर देते हो तो उसके बाद आप उसको नहीं देख सकते हो, यानी कि उससे देखने के लिए आपको दोबारा ओपन करना होगा। वहीं बात करें जो हार्ड टाइप के रिजल्ट होते हैं, आपने क्या किया, उस रिजल्ट की निकाल दी, निकाल दिया प्रिंट आउट, तो जो प्रिंट आउट है वो तो आपके पास परमानेंट रहेगा और उसे आप छू सकते हो। तो जो ये आपकी थी आउटपुट डिवाइस। इसके बाद अगला आता है स्टोरेज डिवाइस, या मैं अगली स्लाइड लेता हूँ। इसके बाद अगला, अगला आता है स्टोरेज डिवाइस। तो स्टोरेज डिवाइस में आप लोगों के वो कंपोनेंट आ जाएंगे, वो डिवाइस आ जाएंगे जिसमें हम डेटा को स्टोर करते हैं, जैसे कि हार्ड डिस्क हो गई, एसएसडी हो गई, पेन ड्राइव हो गई, सीडी, डीवीडी, मैग्नेटिक टेप, ये सब क्या हैं? ये सभी की सभी स्टोरेज डिवाइस हैं। वहीं हम बात करें प्रोसेसिंग के बारे में, अभी तक आप लोगों का hardware चल रहा है, जो प्रोसेसिंग यूनिट है hardware के पर्पस से, उसमें आपका आ जाएगा वन मिनट सीपीयू। और सीपीयू का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, central processing unit, processing unit. वहीं एक होता है जीपीयू, जो कि ग्राफिक्स को प्रोसेसिंग करने का काम करता है। तो जो ये सीपीयू और जीपीयू हैं, ये प्रोसेसिंग यूनिट के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग hardware कंपोनेंट को डिवाइड करना चाहें तो हम डिवाइड कर सकते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल पार्ट्स के बेसिस पे, आधार पे। तो जैसे कि आपने देखा होगा कि जो कंप्यूटर होता है उसके जो इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं उसमें आप देखते हैं कि मदरबोर्ड होता है। मदरबोर्ड जिसके ज़रिए जो भी कंप्यूटर के एक्सटर्नल या फिर इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं इसको मदरबोर्ड में कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। मदरबोर्ड पे ही हम लोग क्या करते हैं, सीपीयू को इंस्टॉल करते हैं, जीपीयू को इंस्टॉल करते हैं। जो भी आपके एक्सटर्नल कार्ड्स होते हैं लाइक साउंड कार्ड हो गया, है ना, ऑडियो कार्ड हो गया, ठीक है, इनको इंस्टॉल करते हैं। उसमें एक हीट सिंक भी होता है, डीवीडी राइटर भी होता है, सीडी राइटर भी होता है। इसके अलावा पावर सप्लाई होती है जिसको हम लोग बोलते हैं एसएमपीएस, यानी कि स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। तो ये एक इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं। इसके अलावा आप देखते हैं कि उसमें रैम होती है, हार्ड डिस्क होती है, एसएसडी होती है, ठीक है। तो ये क्या है, ये इंटरनल hardware कंपोनेंट्स हैं किसी भी कंप्यूटर के। तो मैंने आप लोगों को इसके ज़रिए समझाने का प्रयास किया है। अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा थ्योरी के आधार पर भी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर बोला गया है computer hardware physical components है जो एक कंप्यूटर सिस्टम को कार्य करने में बहुत ही आवश्यक है। बिना किसी hardware के आप कंप्यूटर की कल्पना नहीं कर सकते हो। Software का उपयोग नहीं किया जा सकता है बिना hardware के। Computer hardware का मतलब है कि कंप्यूटर का कोई भी पार्ट, कोई भी कंपोनेंट जिसे आप देख सकते हो, उसे छू सकते हो, वो सभी के सभी hardware होते हैं।
आपको एग्जाम्पल भी दिए गए हैं जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। अब हम बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर्स के बारे में। तो एक सॉफ्टवेयर बहुत सारे प्रोसीजर्स, इंस्ट्रक्शन, डॉक्यूमेंटेशन का एक कलेक्शन होता है, उसका ग्रुप होता है। हम ये भी कह सकते हैं कि Computer Software एक कंप्यूटर प्रोसेसर पर एग्जीक्यूट होने वाला Programming कोड होता है जो कंप्यूटर को बताता है कि आपको कौन सा टास्क करना है, कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है। कंप्यूटर में software ही यूज़र को कंप्यूटर के साथ में इंटरेक्ट करने की सुविधा देते हैं, जिसके जरिए आप कोई स्पेसिफिक टास्क या फिर अदर टाइप का टास्क कर सकते हो उन सॉफ्टवेयर्स के जरिए। एग्जाम्पल के लिए यदि software program M S Word आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल नहीं है तो जो भी काम आप एम एस वर्ड के थ्रू कर सकते हो वो आप अपने कंप्यूटर में नहीं कर सकते हो। उसी प्रकार से जब भी आपको इंटरनेट सर्फिंग करनी होती है तो आप यूज़ में लेते हो ब्राउज़र्स का, जैसे कि क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, ओपेरा मिनी हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया। तो ये क्या हैं? सॉफ्ट ब्राउज़र्स के एग्जाम्पल हैं। तो M S Word, Excel, PowerPoint, Google Chrome, Photoshop, My SQL, ये क्या हैं? ये सभी के सभी सॉफ्टवेयर्स के एग्जाम्पल हैं। और मैंने आपको बता ही दिया है कि जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो भी दो कैटेगरीज में आते हैं, सिस्टम software और एप्लीकेशन software. इसके बारे में भी हम लोग अभी चर्चा करेंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब यहाँ पर hardware और software में कुछ और डिफरेंस हैं जिनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो मैं स्क्रीन को कर देता हूँ वाइट, ठीक है जी। तो अगर हम बात करें हार्डवेयर्स के बारे में, तो जो हार्डवेयर्स होते हैं, अगर कोई hardware खराब हो जाता है या कोई कंपोनेंट डैमेज हो जाता है तो आप क्या करते हैं, उसे उसे आपको रिप्लेस करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? रिप्लेस करना पड़ता है। यानी कि आप उस कंपोनेंट को हटा देंगे जो कि डैमेज हो गया है या फिर ख़राब हो गया है और उसकी जगह पर दूसरा कंपोनेंट लगा दोगे। बट अगर हम बात करें सॉफ्टवेयर्स के बारे में, किसके बारे में? सॉफ्टवेयर्स के बारे में, तो software में क्या होता है कि अगर कोई software डैमेज हो गया है या क्रैक हो गया है तो आप उसकी बैकअप बैकअप कॉपी से उससे दोबारा से रिपेयर करते हो या फिर उसे दोबारा से इंस्टॉल करते हो जो आपके पास उस software का बैकअप था।
बात करें hardware के बारे में, किसके बारे में? Hardware के बारे में। तो जो hardware होते हैं इसको मैन्युफैक्चरर के द्वारा बनाया जाता है, वहीं जो software हैं इसको डेवलपर के द्वारा डेवलप किया जाता है। तो ये कुछ डिफरेंस थे जो मैंने आपके साथ में साझा किए हैं। अब आते हैं टॉपिक के ऊपर और बात कर लेते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर्स के बारे में। तो जो सिस्टम software है, जो सिस्टम software है इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम ये है कि जो भी कंप्यूटर के कंपोनेंट्स हैं, हार्डवेयर्स हैं और यूजर्स है, उसको एक प्लेटफॉर्म प्रदान करना ताकि जो टास्क करने वाला है, जो एक्शन परफॉर्म होना है, वो hardware के जरिए यूजर करवा सके। और यूजर क्या करता है, यूजर इंस्ट्रक्शंस को देता है जिसके आधार पर hardware परफॉर्म करता है। और सिस्टम software में आपके ऑपरेटिंग सिस्टम, ट्रांसलेटर, ड्राइवर्स और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स आते हैं। अब जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है इसका मेन पर्पस क्या है? तो जो भी कंप्यूटर के हार्डवेयर्स हैं उसको ये ऑपरेट करता है, उसको कंट्रोल करता है। एक प्रकार से आप ये कह सकते हो कि जो कंप्यूटर का hardware है, क्या जो कंप्यूटर का hardware है और यूज़र है, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए जो काम यूज़र को करवाना है ताकि वो hardware से करवाया जा सके, इस काम को करने के लिए बीच में एक software आता है जिसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये hardware और यूज़र के बीच में एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है ताकि आपस में जो यूज़र है वो hardware से इंटरेक्ट हो सके और अपना काम करवा सके। और ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं? तो आपने देखा होगा मैक ओएस, आपने देखा होगा विंडोज़ के बारे में, आपने यूज़ किया होगा एंड्रॉयड। तो ये क्या है, उबंटू, ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इसके बारे में हम लोग डीपली से चैप्टर नंबर टू में डिस्कस करेंगे, क्योंकि चैप्टर नंबर टू इसी पर आधारित है, ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित है। अगला टर्म आता है ट्रांसलेटर। तो ट्रांसलेटर से आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस आते हैं जिनके बारे में हम आपके साथ में चर्चा करना चाहेंगे। आपसे पूछता है कि जो ट्रांसलेटर हैं, जो ट्रांसलेटर होते हैं वो किस प्रकार के software हैं? तो आपको आंसर टिक करना है कि जो ट्रांसलेटर हैं वो सिस्टम software होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं। और जो ट्रांसलेटर हैं उनके टाइप्स हैं, पहला तो है कंपाइलर, दूसरा आप देंगे इंटरप्रेटर।
और तीसरा आ जाएगा असेंबलर। ठीक, असेंबलर। जो कंपाइलर होता है, अब आपको पता होना चाहिए कि जो कंप्यूटर्स होते हैं, क्या जो कंप्यूटर्स होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ लो लेवल लैंग्वेज को समझते हैं, यानी कि वो L L L and that is zero and one, इस पे काम करते हैं, चाहे वो आपका कोई भी कंप्यूटर हो। हम बात कर रहे हैं एनालॉग के, सॉरी डिजिटल के बारे में, जो आपके और मेरे घर पे उपलब्ध हैं, जिस पे हम लोग ऑफिस वर्क करते हैं। तो जो कंप्यूटर्स होते हैं वो लो लेवल लैंग्वेज को ही समझते हैं, जिसका मतलब है ज़ीरो और वन। ज़ीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन, ठीक, जिसे हम लोग बाइनरी लैंग्वेज भी कहते हैं, या फिर आप इसे बाइनरी नंबर सिस्टम भी बोल सकते हो। अब चूंकि जो प्रोग्रामर होता है, जब वो कोई software डेवलप कर रहा होता है तो उस केस में वो क्या करता है, वो Programming लैंग्वेज का यूज़ करता है। किसका यूज़ करता है? Programming लैंग्वेज का यूज़ करता है। और इस कोड को लिखने के लिए वो हाई लेवल लैंग्वेज, यानी कि जो कोड लिखता है यूज़र, वो हाई लेवल लैंग्वेज में होता है, जो कि ह्यूमन रीडेबल होता है। बट जो ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया कोड है, ये कंप्यूटर रीड नहीं कर सकता है। तो ऐसे में बात आती है कि इस हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट किया जाए, ताकि कंप्यूटर उन इंस्ट्रक्शंस को, उन निर्देशों को एग्जीक्यूट कर सके, रन कर सके। तो इस problem को सॉल्व करने के लिए बनाया गया ट्रांसलेटर। तो जो कंपाइलर होता है, जो कंपाइलर होता है, इसका मेन रोल क्या है कि जो भी हाई लेवल लैंग्वेज में कोड लिखा गया है उसको वो लो लेवल लैंग्वेज में, या आप बोल सकते हो नेटिव कोड में, या आप बोल सकते हो एक प्रकार से मशीनी कोड में कन्वर्ट करता है। तो कंपाइलर का काम क्या है? ये एक ट्रांसलेटर है जो कि हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, या आप बोल सकते हो इसे मशीनी कोड में कन्वर्ट करता है। उसी प्रकार से जो इंटरप्रेटर है, इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, या बोल सकते हो नेटिव कोड में कन्वर्ट करता है, या आप बोल सकते हो मशीन कोड में कन्वर्ट करता है।
सर ये बताइए, अगर कंपाइलर और इंटरप्रेटर ये दोनों ही हाई लेवल लैंग्वेज के कोड को लो लेवल लैंग्वेज कोड में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इनमें डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि जो कंपाइलर होता है वो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए पूरे के पूरे प्रोग्राम्स को एक ही बार में मशीनी कोड में या फिर लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। वहीं जो इंटरप्रेटर है वो लाइन बाय लाइन इंस्ट्रक्शंस को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। तो इन दोनों में मेन डिफरेंस यही है कि ये एक साथ पूरे प्रोग्राम को हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। वहीं जो इंटरप्रेटर है ये line by line high level language में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। अगला टर्म आता है असेंबलर। तो जो ये असेंबलर है इसका काम क्या है? तो जो भी कोड असेंबली लैंग्वेज में लिखा जाता है, हालांकि अब असेंबली लैंग्वेज का यूज़ नहीं होता है, इसे हम लोग द्वितीय पीढ़ी के आसपास यूज़ कर रहे थे। तो जो भी प्रोग्रामर ने असेंबली कोड में, असेंबली लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शन लिखे हैं, कोड लिखे हैं, उसको मशीनी भाषा में कन्वर्ट करने के लिए हम असेंबलर का यूज़ करते हैं। तो आपको तीनों जो ट्रांसलेटर हैं इसके बारे में समझदारी आ गई होगी कि कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है और ये पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट करता है, ट्रांसलेट करता है। उसी प्रकार से इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, बट ये लाइन बाय लाइन इंस्ट्रक्शंस को ट्रांसलेट करता है। बात करें असेंबलर के बारे में तो असेंबलर असेंबली लैंग्वेज में लिखे गए कोड को लो लेवल लैंग्वेज में या मशीनी कोड में कन्वर्ट करता है। तो ये मैंने आपको बता दिया है ट्रांसलेटर के पर्पस से, तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसे अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हो। अब हम लोग यहाँ पर जो कीबोर्ड है इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि कीबोर्ड से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो टॉपिक आता है, वन मिनट, कंट्रोल जेड, ठीक, टॉपिक है कीबोर्ड।
टॉपिक है कीबोर्ड। तो आपसे पूछता है कि कितनी कीज़ वाला जो कीबोर्ड है वो बेस्ट होता है, तो आंसर आएगा कि अधिकतर 104 जो बटन्स वाला कीबोर्ड होता है उसका यूज़ किया जाता है। और जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड है उसमें 101 से 104 बटन्स होती हैं एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में। हालांकि जो ये वैल्यू है ये आपको अलग-अलग बुक में अलग-अलग देखने को मिल सकती है, बट ये सबसे ज़्यादा सही माने जाने वाली, माने जाने वाली वैल्यू है कि 101 से 104 बटन्स वाले कीबोर्ड को एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड माना जाता है। जो कीबोर्ड होता है इसमें आपकी कई प्रकार की कीज़ होती हैं, जैसे कि आप देखते हैं कि इसमें आप लोगों को ए बी सी डी करके ए बी सी डी करके जेड तक की जो कीज़ होती हैं इसको हम बोलते हैं अल्फ़ा न्यूमेरिक की। वहीं आपको दिखाई देती हैं वन टू थ्री करके ज़ीरो तक की, तो इनको हम बोलते हैं न्यूमेरिक की, न्यूमेरिक की। इसी प्रकार से आप लोगों को दिखाई देता है कि वहाँ पर कुछ ऐसी कीज़ होती हैं जिसमें सिंबल्स होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं सिंबल्स की, या आप बोल सकते हो पंचुएशंस की, ठीक, पंचुएशन की। उसी प्रकार से आपको दिखाई देता है कि वहाँ पे कुछ एरो बनी वाली की होती हैं, तो इनको हम बोलते हैं नेविगेशन की, या आप बोल सकते हो डायरेक्शन की, या आप बोल सकते हो नेविगेशन की, या आप बोल सकते हो डायरेक्शन की, या आप बोल सकते हो एरो की। उसी प्रकार से आपको मिलते हैं कीबोर्ड में दो कंट्रोल की, दो शिफ्ट की, दो एंटर की और दो अल्ट की। तो जो ये आपकी कंट्रोल, शिफ्ट और अल्टर है इनको हम बोलते हैं मॉडिफायर की, या आप बोल सकते हो कॉम्बिनेशन की। बेसिकली जो ये कंट्रोल, अल्ट और शिफ्ट ये कीज़ होती हैं ये इंडिपेंडेंट नहीं होती हैं बल्कि डिपेंडेंट होती हैं, दूसरी कीज़ पे डिपेंड होती हैं। यानी कि इनका अगर आप सिर्फ कंट्रोल को दबाएंगे तो कोई टास्क नहीं होगा, बट अगर आप कंट्रोल के साथ में और कोई की प्रेस करेंगे तो उस केस में इसका यूज़ होता है। तो कंट्रोल, शिफ्ट और अल्ट इन्हें हम लोग कॉम्बिनेशन की या फिर मॉडिफायर की बोलते हैं, और ये डिपेंडेंट होती हैं अदर कीज़ के ऊपर। तो ये आपको याद रखना है। तो आज की इस क्लास में हम लोग इतना ही रखते हैं, इसके बाद हम लोग अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। आपके पास कोई डाउट है तो आप उसे व्हाट्सएप के थ्रू पूछ सकते हो, या फिर आप लोग एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम इस वेबसाइट पर जाकर भी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो WhatsApp number seven six zero seven four one double eight one seven इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। सो गाइस, जय हिंद, थैंक यू फ्रेंड्स।